नमस्कार श्रोताओं, मुख्य प्रादेशिक समाचारों के साथ मैं निशा नैयर। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी को भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने श्री आडवाणी को इस सम्मान के लिए बधाई देते हुए कहा कि उन्होंने जमीनी स्तर से लेकर उप प्रधानमंत्री तक के रूप में देश की सेवा की है। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने आज नारायणपुर जिले में 108 करोड़ रूपये से अधिक के विकास कार्यों का लोकार्पण और भूमिपूजन किया। इस मौके पर उन्होंने रामकृष्ण मिशन द्वारा संचालित नारायणपुर आश्रम में महाविद्यालय बनाने की घोषणा की। निर्वाचन आयोग ने लोकसभा चुनाव के मद्देनजर सभी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों की प्रथम स्तर की जांच पांच से चौदह फरवरी तक पूरा करने के निर्देश दिए हैं। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष किरण सिंहदेव ने संगठन में आठ प्रदेश पदाधिकारियों के साथ बारह कार्य समिति सदस्यों की नियुक्ति की है। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा और लोकसभा चुनाव को लेकर प्रदेश प्रभारी सचिन पायलट ने आज सक्ती जिले का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने कांग्रेस के वरिष्ठ पदाधिकारियों की बैठक ली। स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल ने कहा है कि प्रदेश में आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत अनुबंधित अस्पतालों की लगातार निगरानी की जाए। भाजपा विधायक दल की बैठक कल दोपहर साढ़े तीन बजे प्रदेश भाजपा कार्यालय कुशाभाऊ ठाकरे परिसर में होगी। बीजापुर जिले में आज एक माओवादी ने सुरक्षा बलों के समक्ष आत्मसमर्पण कर दिया। भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी राहुल भगत को मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय का सचिव नियुक्त किया गया है। सैंतीसवीं अखिल भारतीय डाक बैडमिंटन प्रतियोगिता पांच फरवरी से रायपुर में आयोजित की जाएगी। नौ फरवरी तक चलने वाली इस स्पर्धा में छत्तीसगढ़ सहित इक्कीस राज्यों के खिलाड़ी भाग लेंगे। और भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा विभाग द्वारा पश्चिम क्षेत्रीय हॉकी प्रतियोगिता पांच और छह फरवरी को रायपुर स्थित सरदार वल्लभ भाई पटेल अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम में आयोजित की जाएगी। ये थे अब तक के मुख्य प्रादेशिक समाचार। नमस्कार।